हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical friend RK में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं किस प्रकार से आप अपना instagram ID permanently delete कर सकते हो। जी दोस्तों, एकदम परमानेंटली डिलीट करने का तरीका इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो कई बार क्या होता है, हम Instagram ID, Facebook ID delete तो कर देते हैं लेकिन वो डिलीट नहीं होता। अगर आप एक महीने बाद उसको सर्च करते हो, 2 महीने बाद सर्च करते हो तो आपका आईडी आपको दिखाई देता है और आपका आईडी लॉगिन भी हो जाता है। लेकिन दोस्तों, अगर आप मैं जो बताऊंगा उस तरीके से अगर आप instagram या फेसबुक आईडी डिलीट करते हो, परमानेंटली डिलीट हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको 3 डैश के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। ठीक है,
उसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट सेंटर के ऊपर आपको क्लिक करना है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा नीचे साइड में जाएंगे तो यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन आपको मिल रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे हम पर्सनल डिटेल्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे देख सकते हो अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उस पर हमको जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिलता है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, डीएक्टिवेशन और डिक्लेरेशन। ठीक है, उसके बाद आपको आपका instagram आईडी यहाँ पर दिखाया जाता है, तो यहाँ पर उसको सिलेक्ट कर लेना है। आपके जितने भी आईडी है वो यहाँ पर शो होते हैं, लेकिन फिलहाल मेरा एक ही है तो एक सिलेक्ट कर लिया। ठीक है, उसके बाद दो ऑप्शन आपको मिलेंगे। ठीक है, एक तो टेम्पररी डिलीट का ऑप्शन मिलेगा और दूसरा मिलेगा आपको परमानेंटली डिलीट का। ठीक है, टेम्पररी में क्या होता है, आप कुछ दिनों के लिए या फिर कुछ महीनों के लिए टेम्पररी डिलीट कर सकते हो, फिर आप वो रिकवर कर सकते हो दोस्तों। ठीक है, तब तक आपका instagram या फेसबुक आईडी उस प्लेटफॉर्म पर नहीं दिखेगा। ठीक है, उसके बाद में बात करें कि परमानेंटली डिलीट का, तो परमानेंटली डिलीट भी आप यहाँ पर कर सकते हो। परमानेंटली अगर डिलीट करना है तो परमानेंटली डिलीट वाले ऑप्शन पर आपको सिलेक्ट करना है और परमानेंट डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पर परमानेंट सिलेक्ट करके कंटिन्यू करना है। उसके बाद आपसे रीज़न पूछा जाएगा कि आप अपना instagram आईडी परमानेंटली डिलीट क्यों करना चाहते हैं। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू कर देना है दोस्तों। ठीक है, तो जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपके सामने और एक पेज खुलेगा जिसमें आपको सिर्फ ओके करना है। वहाँ से ओके करने के बाद आपसे आपका instagram आईडी पूछा जाएगा। instagram आईडी का पासवर्ड आपको यहाँ पर ऐड करना है। instagram पासवर्ड यहाँ पर एंटर करने के बाद ओके करना है और डिलीट अकाउंट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। ठीक है, तो यहाँ पर कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिक्लेरेशन यहाँ पर आपका देखने को मिलेगा। तो ये जो है 20 अगस्त तक अगर मैं ओपन करता हूँ तो ये जो है दोस्तों ये 20 अगस्त तक ओपन हो सकता है। ठीक है, उसके बाद ये परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो तब तक हमने इसको ओपन नहीं करना है। अगर ओपन कर दिया तो ये पूरी जितनी प्रोसेस हमने फॉलो की है वो सब कुछ वेस्ट हो जाएगी दोस्तों और हमारा instagram आईडी डिलीट नहीं होगा, वो ऑन का ऑन रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना instagram आईडी परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। आशा है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। धन्यवाद। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर।